तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले साल साल 2023 में साल के आखिरी महीने में यानी कि दिसंबर में दो सबसे बड़ी फिल्में रिलीज हुई थी। एक तरफ थी बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान की फिल्म डंकी और दूसरी तरफ थी तेलुगु के सुपरस्टार, यानी कि तेलुगु के क्या है, ये तो पैन इंडिया सुपरस्टार है, हिंदी, तमिल, तेलुगु हर भाषा में इनको पसंद किया जाता है। तो प्रभास की फिल्म सलार भी एक दिन के बाद सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं सलार और डंकी फिल्म के फाइनल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, क्योंकि अब सिनेमाघरों में ये फिल्में कोई भी कमाई नहीं कर रही है, लेकिन आखिरकार सलार फिल्म ने अपने फाइनल कलेक्शन में टोटल कितनी कमाई की है। इंडिया के अंदर तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा, मलयालम सभी भाषाओं की बात करेंगे, कौन कौन सी भाषा में कितना कितना कमाया और फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन रहा वो कितना रहा, फिल्म का बजट कितना था, फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही या फिर फ्लॉप। साथ ही साथ बात करेंगे शाहरुख खान की फिल्म डंकी इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप शाहरुख खान और प्रभास को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे सलार फिल्म की, क्योंकि सलार फिल्म का फैंस को बहुत ज्यादा इंतजार था, बहुत ज्यादा इंतजार था, क्योंकि एक बड़े डायरेक्टर थे और साथ ही साथ एक बड़े सुपरस्टार थे प्रभास और प्रशांत नील। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रशांत नील ने और फिल्म को प्रोड्यूस किया था विजय ने। और फिल्म में हमें प्रभास, पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हसन, जगपति बाबू अहम किरदारों में नजर आए थे। अगर मैं फिल्म के बजट की बात करूं तो दोस्तों जो सलार फिल्म के पार्ट है वो दो है। अभी आपने सिर्फ एक ही पार्ट देखा है जो पिछले साल साल 2023 के लास्ट में रिलीज हुआ था, जिसका बजट लगभग 250 करोड़ रुपए का था। लेकिन दोस्तों इस फिल्म का दूसरा पार्ट भी आएगा जिसकी ऑफिशियली अनाउंसमेंट हो चुकी है, साल 2025 में इसका दूसरा पार्ट आएगा। और फिल्म सलार का जो दोनों पार्टों का बजट है वो 450 करोड़ रुपए का है। लेकिन सलार फिल्म की अगर मैं फाइनल कलेक्शन की बात करूं तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि सलार फिल्म जब रिलीज हुई थी सिनेमाघरों में तो इस फिल्म को लेकर फैंस के बीच में बहुत ज्यादा क्रेज था और यही वजह थी कि सलार फिल्म ने जो ओपनिंग की थी वो ताबड़तोड़ और रिकॉर्ड तोड़ की थी। यहां तक कि साल 2023 की सबसे बड़ी ओपनिंग तो आप नहीं कह सकते हैं, लेकिन यहां पे मैं एक बात कहूंगा कि जो इसने वर्ल्ड वाइड में जो ओपनिंग ली थी वो वाकई सबसे बड़ी थी साल 2023 की। और वैसे अगर देखा जाए ऑल टाइम हाईएस्ट इंडियन फिल्मों की, जो मतलब टॉप हाईएस्ट ओपनिंग लेने वाली फिल्म में है वर्ल्ड वाइड में, तो उसमें भी सलार फिल्म का तीसरा नंबर था, यानी कि पहले नंबर पर आती है ट्रिपल आर एस एस राजामौली की, जिसने 223 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले रखी है पूरे वर्ल्ड में, और दूसरे नंबर पर आती है बाहुबली 2 प्रभास की, और तीसरे नंबर पर सलार, जिसने 178 करोड़ 70 लाख रुपए की ओपनिंग ली थी। शायद आप अंदाजा नहीं लगा पाएंगे, यकीन नहीं कर पाएंगे, लेकिन ये बिल्कुल सच मैं आपको बता रहा हूं। फिल्म ने जो इंडिया में नेट ओपनिंग ली थी वो छियानवे करोड़ रुपए की ली थी, और वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था अपने पहले दिन का वो 178 करोड़ 70 लाख रुपए था। ये सलार फिल्म की पहले दिन की कमाई मैं बता रहा हूं। अपने चार दिनों के वीकेंड पर यह फिल्म बहुत अच्छा करने में कामयाब रही थी, क्योंकि फैंस को बहुत ज्यादा इंतजार था इस फिल्म का और लग रहा था कि कहीं ना कहीं यह फिल्म 1500 से 2000 करोड़ रुपए तक का आंकड़ा बड़ी आसानी से छू लेगी। लेकिन दोस्तों फिल्म की कहानी से लोग कहीं ना कहीं कनेक्ट नहीं हो पाए और इसकी यही वजह रही कि फिल्म के कलेक्शन में अपने वीकेंड के बाद बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी और उसके बाद ये फिल्म कुछ खास सिनेमाघरों में नहीं कर पाई थी। फिल्म को चार दिनों का वीकेंड मिला था और अपने चार दिनों के वीकेंड पर यह फिल्म 261 करोड़ रुपए इंडिया से नेट कर चुकी थी। तो वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन था वो लगभग चार सौ पिचासी करोड़ रुपए था। उसके बाद 20 दिनों में फिल्म सलार 399 करोड़ पिचासी लाख रुपए इंडिया से नेट कर चुकी थी। जहां दोस्तों 20 दिनों में 399 करोड़ पिचासी लाख रुपए, और वहीं फिल्म की जो पूरे वर्ल्ड में टोटल कमाई थी 20 दिनों की वो 705 करोड़ रुपए थी। 705 करोड़ रुपए 20 दिनों में। लेकिन उसके बाद बात करूंगा मैं फिल्म के फाइनल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, वो भी ऑफिशियली। फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन हुआ है अभी तक का वो 407 करोड़ 70 लाख रुपए इंडिया से नेट हुआ। आपको यहां पे याद रहे और गौर करने की आपको जरूरत है, फाइनल कलेक्शन सलार फिल्म का सभी भाषाओं में, तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा, मलयालम, पांच भाषाओं में ये फिल्म रिलीज हुई थी और फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है वो 407 करोड़ 70 लाख रुपए है। वहीं फिल्म ने हिंदी भाषा में एक सौ तिरपन करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई की। तेलुगु भाषा में फिल्म ने 218 करोड़ 30 लाख रुपए कमाए। तमिल से फिल्म ने 19 करोड़ 10 लाख रुपए कमाए। मलयालम से फिल्म ने 11 करोड़ 4 लाख रुपए की कमाई की और कन्नाडा लैंग्वेज से फिल्म ने 5 करोड़ 38 लाख रुपए कमाए। तो फिल्म का जो पूरे इंडिया में फाइनल कलेक्शन रहा फिल्म सलार का वो रहा 407 करोड़ 70 लाख रुपए। वहीं फिल्म का जो इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन रहा वो रहा चार सौ सतासी करोड़ रुपए। ओवरसीज से फिल्म ने कमाए 235 करोड़ रुपए। जहां दोस्तों ओवरसीज से 235 करोड़ रुपए फिल्म करने में कामयाब रही और वहीं फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड टोटल कमाई रही फिल्म सलार की वो रही 722 करोड़ रुपए, 722 करोड़ रुपए। और मैं आपको बताता चलूं कि सलार फिल्म बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह से सुपरहिट साबित हुई है।
लेकिन दोस्तों अब बात करूंगा मैं शाहरुख खान की फिल्म डंकी की, क्योंकि डंकी फिल्म की मैं जितनी तारीफें करूं कम है, क्योंकि फैंस को इस फिल्म का बहुत ज्यादा इंतजार था और इंतजार इस वजह से भी था क्योंकि शाहरुख खान की साल 2023 में ये तीसरी फिल्म थी। शाहरुख खान की सबसे पहले साल 2023 में पठान रिलीज हुई थी, जिसने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करके 1050 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई की थी। उसके बाद शाहरुख खान की जवान ने तो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे और 1160 करोड़ रुपए अपने लाइफ टाइम में फिल्म कमाने में कामयाब रही थी। और फिर उसके बाद डंकी फिल्म ने भी बॉक्स ऑफिस पर जो इतिहास रचा वो देखने लायक और काबिल तारीफ रहा, क्योंकि एक हिंदी कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जो कि राजकुमार ईरानी के डायरेक्शन में बनी थी, जिसको प्रोड्यूस किया था ज्योति देशपांडे, गौरी खान और राजकुमार ईरानी ने। फिल्म में हमें शाहरुख खान, तापसी पन्नू और विक्की कौशल, बमन ईरानी अहम किरदारों में नजर आए थे। और अगर मैं फिल्म के बजट की बात करूं तो दोस्तों उतना ज्यादा फिल्म का बजट था नहीं, 120 करोड़ रुपए के बजट में ये फिल्म बनी थी और फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर हिट होने के लिए इंडिया के अंदर सिर्फ 150 करोड़ रुपए कमाने थे। लेकिन दोस्तों अगर मैं डंकी फिल्म के फाइनल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करूं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डंकी फिल्म की जो ओपनिंग थी इंडिया के अंदर वो 29 करोड़ 20 लाख रुपए की थी, जो कि काफी अच्छी ओपनिंग थी। हालांकि फाइटर फिल्म भी इतनी बड़ी ओपनिंग नहीं ले पाई थी। तो फिल्म ने अपने पहले दिन 29 करोड़ 20 लाख रुपए इंडिया से और पूरे वर्ल्ड में अट्ठावन करोड़ रुपए की कमाई की थी। फिल्म को चार दिनों का वीकेंड मिला था। चार दिनों के वीकेंड पर यह फिल्म 105 करोड़ तिरसठ लाख रुपए इंडिया से करने में कामयाब रही थी। तो वहीं फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड कमाई थी वो लगभग 206 करोड़ रुपए थी। उसके बाद फिल्म ने 20 दिनों में 222 करोड़ 77 लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली थी और वहीं फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड टोटल कमाई थी वो चार सौ इक्यावन करोड़ 50 लाख रुपए थी। लेकिन दोस्तों अब बात करूंगा मैं फिल्म के फाइनल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, क्योंकि डंकी फिल्म ने भी बहुत ज्यादा इंप्रेस किया, क्योंकि लोग फिल्म की कहानी से कनेक्ट हुए और अपने लास्ट टाइम तक ये फिल्म कमाती चली गई। और यही वजह रही कि शाहरुख खान के करियर की तीसरी सबसे हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म बनी है। पहले नंबर पे जवान, दूसरे नंबर पे पठान और तीसरे नंबर पे शाहरुख खान की डंकी, क्योंकि डंकी फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है ऑफिशियली वो 235 करोड़ रुपए इंडिया से नेट रहा। जहां दोस्तों आपको याद रहे डंकी फिल्म का फाइनल कलेक्शन आपको बता रहा हूं, इंडिया के अंदर जो नेट कलेक्शन रहा वो 235 करोड़ रुपए रहा। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन 275 करोड़ रुपए रहा। ओवरसीज से फिल्म ने कमाए 200 करोड़ रुपए। ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि शाहरुख खान भाई किंग माने जाते हैं, वो किंग खान है, बॉलीवुड के कोई छोटे मोटे किंग नहीं है, बहुत बड़े किंग है। ओवरसीज में इनकी जो फैन फॉलोइंग है ना वो बहुत ज्यादा है और इसीलिए जो डंकी फिल्म है वो जितना इंडिया में कमाई उतना मतलब बाहर देशों में भी कमाई। तो इसी वजह से फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन रहा वो रहा 475 करोड़ रुपए। जहां दोस्तों फाइनल कलेक्शन बता रहा हूं 475 करोड़ रुपए, और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह से सुपरहिट साबित हुई है। लेकिन दोस्तों डंकी या सलार दोनों में आपको सबसे बेस्ट फिल्म कौन सी लगी थी कमेंट में जरूर बताइएगा।